Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में फिर से एक बार। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। मैं दुआ करता हूं कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियां आएँ, क्योंकि बहुत से लोग मुझसे रीडिंग लेते हैं, बहुत लोग परेशान हैं और मैं हमेशा उनका नाम लेकर दुआ करता हूं कि उनकी ज़िंदगी में ज़रूर खुशियां लौट कर आएंगी। तो आज इस tarot card reading में फिर से एक बार हम जानने की कोशिश करेंगे आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, इस रिश्ते में आ, क्या चेंज आएगा या फिर आपको खुशियां कब तक वापस मिलेंगी। जो भी आप परेशानी झेल रहे हैं या जो भी बुरा वक्त आपकी ज़िंदगी में अभी चल रहा है, कब तक ख़त्म होगा, आपके पर्सन क्या आपकी फीलिंग्स को समझेंगे। क्योंकि मुझे ना बहुत बुरा लगता है जब भी लोग परेशान होते हैं और मेरे को कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं। थोड़े लोग ना बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं ना, उनको तुरंत जवाब चाहिए, ऐसा नहीं होता है। जब भी आप रीडिंग बुक करते हैं ना तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करना होता है, क्योंकि आपके पहले बहुत से लोग वेटिंग में होते हैं। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। पेमेंट करने के बाद जब भी आप पेड रीडिंग लेते हैं तो आपको उसका जवाब भी सही देना होता है, तो इसके लिए थोड़ा सा वेट करने की ज़रूरत होती है। तो चलिए पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं, देखते हैं कि आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोच विचार कर रहे हैं। एंजल्स मुझे गाइड कीजिए, यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। प्लीज़ अपने पार्टनर का नाम ज़रूर लीजिए ताकि उनकी एनर्जी आपके एनर्जी के साथ कनेक्ट हो सके और हमको यहाँ पर एक्यूरेट गाइडेंस मिल सके। प्लीज़ परेशान नहीं होना है, क्योंकि ज़िंदगी है और ज़िंदगी में उतार चढ़ाव हमेशा रहते हैं। हर एक की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ तकलीफ होती है, लेकिन उसका सामना ज़रूर आपको करना चाहिए। तो ये रीडिंग जो है ना, ये ज़रूर आपको पॉजिटिव फील कराएगा, कुछ ना कुछ रास्ता दिखाने की कोशिश करेगा। अभी वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा रास्ता चुनना है। कभी-कभी हम गलत रास्ता चुनते हैं और फैसले भी गलत कर लेते हैं, तो ऐसे में ना आपको गाइडेंस की ज़रूरत बहुत होती है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर ऑलरेडी दो कार्ड्स गिरे हैं जो कि मैंने रोकने की कोशिश की फिर भी नहीं रुके। तो यहाँ पर जो कार्ड है ना, ऐसा लगता है मुझे कि आप बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं अपने पार्टनर से, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा, कि का ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर भी नहीं सोच सकते सकते कि इतनी मोहब्बत आप उनसे करते हैं, इतना प्यार करते हैं, इतनी फिक्र करते हैं उस पर्सन की। भले वो आपको इग्नोर करते हैं, आपको दुख देते हैं, फिर भी आपका प्यार जो है, मोहब्बत जो है वो कम नहीं हो रही है। बेइंतहा मोहब्बत आप करते हैं इस पर्सन से, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि क्वीन ऑफ कप्स बहुत ज़्यादा इमोशंस भरी है। अगर ये पर्सन आपके सामने आएंगे ना तो झट से जाकर उनके गले लगेंगे। इस टाइप की सिचुएशन, इस टाइप की वाइब्रेशन यहाँ पर मुझे फील हो रही है आपकी, कि कितना मिस करते हैं उस पर्सन को। कहीं ना कहीं वो पर्सन ना आपको याद कर रहे हैं, क्योंकि आपका मैनिफेस्टेशन काम कर रहा है।
जो भी आप रेमेडी कर रहे हैं, जो भी आप ब्रेसलेट पहन रहे हैं, जो भी आप अफर्मेशंस रोज कहते हैं ना, वो कहीं ना कहीं, या फिर आप रीडिंग सुनते हैं उस वक्त के लिए तो कम से कम आप अपने कंटिन्यूस पार्टनर को याद करते हैं, तो कहीं ना कहीं वो एनर्जी इफेक्ट उस पर्सन के इमोशंस के ऊपर हो रहा है, उनके हार्ट के ऊपर हो रहा है। क्योंकि अगर हार्ट टू हार्ट कनेक्शन होगा ना, तो जब हम किसी को जैसे कि लगातार याद करने लगते हैं तो उनका कॉल मैसेज आ ही जाता है। तो यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग ये कार्ड कहने की कोशिश करता है, क्वीन ऑफ कप्स, तेरह नंबर का कार्ड है। इन जैसे कि इनकी इमोशंस है, इनकी फीलिंग्स, आपके पार्टनर की फीलिंग्स यहाँ पर वो आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं। अभी तक ये पर्सन ने आपको आई लव you नहीं नहीं कहा है या फिर नहीं जताया कि वो कितना प्यार करते हैं। कभी उन्होंने मतलब उनको लगा कि चलो प्यार है, दोनों समझते हैं एक दूसरे को, लेकिन अपनी जैसे कि अपनी जुबान से उन्होंने बयान नहीं किया कि वो कितनी मोहब्बत करते हैं, कितना प्यार करते हैं। तो वो कहीं ना कहीं करना करना चाहते हैं, आपको वो बताना चाहते हैं कि कितना वो चाहते हैं आपको, या फिर फ्यूचर को लेकर वो कितना सीरियस है। कहीं ना कहीं मुझे यही दिखाई देता है कि वो फ्यूचर को लेकर आपके साथ बहुत ज़्यादा सीरियस है और चाहते हैं कि आपके साथ एक अच्छा बेहतर फ्यूचर हो, आपके साथ रिश्ता आगे बढ़ाना चाहते हैं। ऐसी यहाँ पर आ, ये कार्ड कहने की कोशिश करता है। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि हो सकती है आपकी या आपके पार्टनर की। यहाँ पर ऐसे राशि वाले जो होते हैं कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, ये लोगों को नजर दोष तुरंत लग जाता है, किसी की भी बुरी नजर तुरंत पकड़ लेते हैं। इनकी एनर्जी थोड़ी सी लो होती है और उसकी वजह से वाटर साइंस होने के कारण ना इनको बुरी नजर तुरंत इफेक्ट करती है। इनका स्वभाव ना आपके पार्टनर का अगर ये राशि है तो ऐसा होगा ना कि आज बहुत अच्छी तरह से बात करेंगे तो कल बिल्कुल बात नहीं करेंगे, परसों बहुत ही अच्छा रहेगा तो उसके बाद थोड़े से नाराज रहेंगे, इस टाइप के। मतलब अगर बुरी नजर लगी है तो ऐसा कुछ होना जैसे कि नॉर्मल है। तो इनके ऊपर की बुरी नजर हटाना बहुत जरूरी है। ये आप पता कर सकते हैं Personal reading लेकर कि कहीं आपके ऊपर तो बुरी नजर किसी की नहीं है या फिर आपके पार्टनर के ऊपर, जिसकी वजह से इस रिश्ते में दूरियां आई हुई है। ये जानने के लिए जरूर आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, प्लीज डायरेक्ट कॉल मत कीजिए, आप मैसेज कीजिए और उसके बाद आपको डिटेल्स दिए जाते हैं, उसके बाद वो फॉलो कीजिए। बहुत से लोग मुझे परेशान करते हैं और मेरे पास उतना वक्त भी नहीं होता कि कंटिन्यूस उनके साथ चैटिंग किया जाए, तो बिना चैट किए आपको एक मैसेज में सब कुछ डिटेल्स मिल जाते हैं। और बहुत से लोग ना thank you very very much कि समझ पाते हैं मेरी मजबूरी और मेरे साथ वो जैसे कि ना बहुत से लोग ना मेरे साथ एडजस्ट भी कर लेते हैं। अगर मैं उनको कहता हूँ कि इतने समय के बाद कॉल करो या इस वक्त आपका रीडिंग होगा, तो वो मान लेते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसे लोगों का रीडिंग करने में। थोड़े लोग ना बहुत ज़्यादा उनकी एनर्जी इतनी नेगेटिव होती है, तो आपको अपनी एनर्जी फर्स्ट चेक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि tarot card reading जब लेने जाते हैं तो आपकी एनर्जी अगर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है तो रीडिंग करने वाला भी ना आपके साथ मतलब हैंडल ही नहीं कर सकता उस सिचुएशन को। तो प्लीज़ पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए कि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ सही होगा। अभी तक अगर सही हुआ था तो आगे भी सही होगा, भले अभी बुरा वक्त हो सकता है लेकिन वो भी तो ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स, जहाँ पर मिलने की चाहत मुझे दिखाई देती है पर्सन की तरफ से। दूसरी है, दूसरा जो कार्ड है वो है नाइन ऑफ पेंटिकल्स। अकेलापन मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई देता है। आपके पास आपकी फैमिली हो सकती है, आपके साथ आपके दोस्त हो सकते हैं, आपका जॉब हो सकता है कहीं ना कहीं, लेकिन किसी चीज़ में मन नहीं लगता है आपका। मतलब कुछ भी करते हैं ना तो उसमें वो खुशी नहीं जो खुशी आपको अपने पार्टनर के साथ रहकर मिलती है या उनके साथ बात करके मिलती है। तो ये कार्ड ये कहने की कोशिश करता है कि आप खुश नहीं हैं अपनी ज़िंदगी में और खुशियाँ ढूंढने की कोशिश करते हुए मुझे नजर आते हैं। ये एनर्जी आपके पार्टनर की भी हो सकती है, जहां पर वो अपनी खुशी आप में ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि नाइन नंबर है तो कहीं ना कहीं आपके बिना आ, कुछ तो कमी है उस पर्सन की ज़िंदगी में, तो वो लौट कर आएंगे। जब आपको किसी की कमी महसूस होती है और वो रोज़ हो जाती है, रोज़ आपको उस पर्सन की याद आती है, तो एक ना एक दिन वो पर्सन लौट कर अपने पास आ ही जाता है। तो ऐसी कुछ सिचुएशन यहाँ पर दिखाई देती है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि के पर्सन हो सकते हैं जो चाहते हैं कि आपके साथ फिर से रियूनियन हो, आपके साथ बात करें। अभी कुछ अड़चने हो सकती हैं, हर किसी के ज़िंदगी में अड़चने होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं, कुछ ना कुछ इनकी ज़िंदगी में मुश्किलें हो सकती हैं जहाँ पर वो जल्दी से आपके साथ कांटेक्ट नहीं कर रहे या कर नहीं पा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपका इंतज़ार मुझे यहाँ पर नज़र आता है। आपके लिए एक खास जगह है इस पर्सन के दिल में जो वो आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं, जो आपको वो कहना चाहते हैं। तो आज नहीं तो कल ये पर्सन आपके पास लौट कर आएंगे हंड्रेड परसेंट, ऐसा मुझे यहाँ पर भरोसा दिखाई देता है। इस पर्सन की फीलिंग्स मुझे स्ट्रांगली ये बताने की कोशिश करते हैं कि आपके बिना ये पर्सन बहुत ज़्यादा अधूरे हैं। और भी देखेंगे यहाँ पर जो भी रेजोनेट होता है ना आपके सिचुएशन के साथ वही लीजिए, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं ना कि पूरा रीडिंग मैंने देखा है और मेरे साथ बिल्कुल वैसा ही हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाती है, तो ऐसा होता है। क्योंकि यहाँ पर ये जो tarot card reading होता है एक तरीके से इंट्यूशन के बेस्ड के ऊपर होता है, साइकिक tarot card reading भी होता है। तो जो आपकी एनर्जी है वही यहाँ पर रिफ्लेक्ट होंगी, वही वर्ड्स यहाँ पर आ जाते हैं। तो और भी चेकआउट करेंगे कि कैसा होगा आपका रिश्ता या फिर पर्सन की और क्या है current feelings आज आपके लिए। जनरल रीडिंग है, सो प्लीज़ जो भी रेजोनेट होता है ना वो लीजिए, बाकी किसी और की एनर्जी भी हो सकती है। तो यहाँ पर जो कार्ड आए द एम्प्रेस, जो कि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ऐसा लगता है कि आज बहुत से फेमिनाइन एनर्जी के लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, जहाँ पर उनके लिए गुड न्यूज़ है कि आपका रीयूनियन होकर रहेगा। कहीं ना कहीं आपका कंप्लीशन उसी पार्टनर के साथ है और वो पार्टनर कहीं ना कहीं आपके लिए तड़प रहे हैं, ऐसा ही कार्ड कहने की कोशिश करता है। एम्प्रेस एक बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है जो दर्शाता है अपनी इमोशंस, आपकी इमोशंस, आपके पार्टनर की इमोशंस। इमोशंस का मतलब होता है भावनाएं, क्या वो फील करते हैं, अभी उनको क्या लगता है आपके बारे में सोचकर, उनको क्या फीलिंग आती है, या फिर आपकी तस्वीर देखकर उनको उनके मन में क्या वो सोचते हैं या उनके दिमाग में क्या ख्यालात आते हैं, ये सब ये कहने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर ऐसा है ना कि वो सोचते हैं कि अगर वो आपके साथ हैं तो बहुत खुश हैं, अगर वो आपके बिना रहते हैं तो बहुत दुखी होते हैं, बहुत सैड होते हैं। तो ये सोलमेट कनेक्शन हो सकता है या फिर डिवाइन कनेक्शन। कहीं ना कहीं इस पर्सन से पहली बार जब आप टकराए, आप मिले, तब आपको इतना कुछ सीरियस आगे होगा ऐसा आपने नहीं सोचा था। लेकिन जैसे जैसे ये मुलाकातें बढ़ती गई, आपको कुछ ना कुछ एहसास होने लगा कि ये पर्सन के साथ कुछ तो मुझे अपनापन लगता है या फिर स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स लगती है। वो सेम फीलिंग्स आपके पार्टनर भी फील कर रहे थे आपके लिए। यहाँ पर लगता है कि आप बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो सकते हैं, लेकिन आपके पार्टनर एक्सप्रेसिव नहीं है, तो कहीं ना कहीं उस पर्सन ने अपनी फीलिंग्स आपको नहीं बताई या फिर डर डर के वो पर्सन आपको नहीं कह पाए और कहीं ना कहीं उसकी वजह से आपका दिल टूटा कि ये पर्सन क्यों नहीं बताते, मुझे तो उनकी आंखों में मोहब्बत मेरे लिए या फीलिंग्स दिखाई देती है, लेकिन ये पर्सन अपने प्यार का इजहार तो करते ही नहीं है। ऐसा मुझे ये कार्ड कहने की कोशिश करता है कि इस पर्सन के साथ आगे आपका फ्यूचर बहुत ही अच्छा, बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये जो पॉजिटिव कार्ड्स आ रहे हैं, ऐसा कहता है ना कि एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में आएगा। कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके बारे में सोचने लगे हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन भी चाहते हैं कि आपके साथ रीयूनियन हो। तो तीन नंबर का कार्ड, नौ नंबर का कार्ड और तेरह नंबर का कार्ड, तीनों ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। ये आपकी बर्थ डेट्स भी हो सकती हैं, जैसे कि तीन, नौ या तेरह। साथ ही साथ ऐसा लगता है ना कि जैसे मार्च महीना, सितंबर महीना या फिर अप्रैल महीना आपके लिए कुछ खास हो सकता है। आपके बर्थडे भी हो सकते हैं उस महीने में, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है, या फिर आपका पार्टनर का बर्थ मंथ हो सकता है। और भी कुछ देखेंगे कार्ड्स यहाँ पर, अपने आप कार्ड्स गिर रहे हैं तो लेंगे।
तो यहाँ पर जो कार्ड आया है सेवन ऑफ कप्स, ऐसा लगता है ना केतु की एनर्जी यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रही है, जहाँ पर ये पर्सन ने गलत फैसला किया है, जहाँ पर ये इनका दिमाग नहीं काम कर रहा था और आ, गलत फैसला ले ही लिया, क्योंकि इनका दिमाग जब काम नहीं करता, आपका दिमाग जब आपका साथ नहीं देता ना, तब इंसान गलत फैसले ले लेता है, गलत डिसीजन या गलत सोचता है, नेगेटिव थॉट्स हावी हो जाते हैं उस पर्सन के ऊपर, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो ये पर्सन ने एक गलत रास्ता चुना और गलत रास्ते पर गए। अभी वो रास्ता हो सकता है कि किसी और रिलेशनशिप में गए, या आपको छोड़कर उनको लगा कि कोई बेहतर उनके लिए बना है, या फिर उनको लगा कि ईगो एटीट्यूड में आकर वो चले गए और उनको लगा कि जो भी उनकी ज़िंदगी में होगा आगे देखा जाएगा। लेकिन ये पर्सन की ज़िंदगी में ना कुछ भी अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि ये पर्सन खुद ही अपने आप में खोए रहे और जो भी इन्होंने चुना वो गलत रहा है। कहीं ना कहीं इस पर्सन को धोखा मिला है, ऐसा ये कार्ड कहने की कोशिश करता है। बहुत से लोग मेरे से रीडिंग भी लेते हैं और उनकी जो नंबर्स देखकर ना मुझे सच में शॉकिंग लगता है। जितने भी डिवोर्स केसेस होते हैं उनके ना नंबर्स ऐसे ही होते हैं जहाँ पर हमको पता चलता है कि इस पर्सन की ज़िंदगी में डिवोर्स क्यों हुआ, क्योंकि उनकी जो राशि है या उनकी जो बर्थ नंबर्स हैं उनमें ही वो इफेक्ट दिखाई देता है और ऐसे नंबर्स वाले 99% के लोगों के डिवोर्स ही हो जाते हैं, फ्यूचर में होते हैं या ऑलरेडी हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन का ऐसा लगता है ये पर्सन डिवोर्स ही हो सकते हैं जिसके साथ आप प्यार मोहब्बत कर रहे हैं, या फिर इनका डिवोर्स होने वाला है। कहीं ना कहीं इस पर्सन को धोखा मिला है, क्योंकि ऐसे लोगों को धोखा मिलता है, चीट, चीट कोई ना कोई चीट करके जाता है, ऐसा भी होता है इस पर्सन की ज़िंदगी में। तो ये पार्टनर के साथ कुछ बुरा हुआ है और कहीं ना कहीं वो बुरा वक्त में ना आपकी याद बहुत आई है इस पर्सन को। मतलब उन्होंने सोचा कि अगर काश आप साथ होते तो ये बुरा वक्त उनकी ज़िंदगी में नहीं आता और कितनी खुश रहते आप दोनों। तो कहीं ना कहीं आपकी कमी महसूस कर रहे थे ये पर्सन, और जितने भी ये ऊपर गए थे ना उतने ही नीचे आ रहे, मतलब आपकी तरफ आना चाहते हैं। मतलब कहीं ना कहीं ये पर्सन ना आपकी यादों में खोए हुए हैं, आपके साथ रियूनियन चाहते हैं और जो भी इनकी ज़िंदगी में हुआ उसके लिए तो वो, उसको तो बदल नहीं सकते, लेकिन आगे फ्यूचर तो आपके साथ गुजार कर एक नई शुरुआत तो कर सकते हैं। ऐसी सोच मुझे उनकी यहाँ पर नजर आती है। नेक्स्ट कार्ड जो है वो है five of cups. Five of cups ऐसा है ना कि आप इस पर्सन को सोचते हैं कि इन्हें हम आ, आपको माफ़ करना चाहिए या फिर सेकंड चांस देना चाहिए या फिर इनके साथ आपको ब्रेकअप करना चाहिए, क्योंकि जो दुख और दर्द इस पर्सन ने आपको दिया कहीं ना कहीं वो माफ़ करने के लायक नहीं है, क्योंकि आपने सब कुछ इस पर्सन को पहले से ही बताया था अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपनी पर्सनल बातें, अपनी फैमिली के बारे में, और फिर भी ये पर्सन ने जैसे कि आ, आपका फ़ायदा उठाया या फिर आपके इमोशंस के साथ खेला इस पर्सन ने और आपको नहीं समझ सके। तो वो बात कहीं ना कहीं आपको परेशान करती है कि क्यों मेरे प्यार में ऐसी क्या कमी थी जिससे ठुकरा कर ये पर्सन को जाना पड़ा? मतलब ऐसा क्या था अच्छा लगा मेरे से बेहतर इस पर्सन को क्या आकर्षित किया जो मुझे उन्होंने सेकंड ऑप्शन रख दिया। तो वो बात कहीं ना कहीं आपको रुलाती है, आपके आंखों में आंसू आते हैं कि ये पर्सन मतलब पहले तो मेरे साथ अच्छा सा बर्ताव किया, मुझे प्यार करने पर मजबूर किया और खुद ही फिर आपको छोड़कर चले गए, आपको ब्लॉक किया, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन दिया, आपको बहुत ज़्यादा परेशान किया। तो आप ये सोचते हैं तो मैं तो अपनी ज़िंदगी में खुश था या खुश थी, फिर ये पर्सन आए क्यों मेरे ज़िंदगी में, मुझे तकलीफ देने के लिए या फिर मेरा दिल तोड़ने के लिए आए थे। तो ऐसा कभी कभार हो जाता है ना कि इंसान हमारे ज़िंदगी में बहुत से लोग आते हैं, क्योंकि ज़िंदगी के सफ़र में आपको बहुत से लोग मिलते हैं, कुछ अपने हो जाते हैं और कुछ हमेशा के लिए पराये ही रह जाते हैं। जिनके साथ आपका रिश्ता बनना होता है उन्हीं के साथ आपका रिश्ता बनेगा, सबके साथ रिश्ता स्ट्रांग नहीं हो सकता है। तो जो आपके लिए बना है ना, वो आज नहीं तो कल आपकी ज़िंदगी में एक तो लौट कर आएगा या फिर उनकी जगह पर कोई दूसरा आपको मिल सकता है। तो यही होता है नियम ज़िंदगी का, यूनिवर्स का, कि जो आपका डेस्टिन्ड पार्टनर है, जो आपका सोलमेट कनेक्शन है, वही आपकी ज़िंदगी में आएगा और उसी से आपको प्यार मिलेगा। तो यहाँ पर ये नाराज़गी आपकी मुझे दिखाई देती है, स्ट्रॉन्ग इमोशन उस पर्सन को आप नहीं भुला पा रहे, आप फिर भी चाहते हैं ना कि उसी पर्सन के साथ आपको जाना है और कहीं ना कहीं वो पर्सन भी लौट कर आपकी ज़िंदगी में आते हुए मुझे नजर आते हैं। सात नंबर, पाँच नंबर, यहाँ पर कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो, यहाँ पर भी कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो, तो दोनों भी उलझे हुए हैं और कहीं ना कहीं एक दूसरे के बिना मुझे कंफ्यूज दिखाई देते हैं, दुखी दिखाई देते हैं। टेम्परेंस का कार्ड आया है चौदह नंबर का, जो ये कहने की कोशिश करता है कि ये पर्सन दिल से आपके साथ रियूनियन चाहते हैं, क्योंकि इनका हार्ट चक्रा ओपन हो गया है। पहले अगर ब्लॉक था, मतलब ये एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे थे अपनी फीलिंग्स, या फिर कितनी मोहब्बत करते हैं आपसे वो कह नहीं पा रहे थे, लेकिन अभी कहेंगे या फिर एक्सप्रेस करेंगे, कमिटमेंट दे सकते हैं या फिर आप उनको कमिटमेंट दे सकते हैं, या फिर ऑलरेडी आपने कमिटमेंट दिया था तो ये पर्सन फिर भी आपको छोड़कर चले गए थे, ऐसा मुझे लगता है। तो ये वापस ही आपकी ज़िंदगी में करते हुए मुझे नजर आते हैं, और वो भी strong commitment, strong emotion, strong feelings के साथ। मतलब अभी ये पर्सन ने जैसे कि डिसीजन ले लिया है ना कि अगर ज़िंदगी का सफ़र इनको आगे चलाना है तो आपके साथ, भले आपका रिश्ता कोई भी हो सकता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकता है, दोनों शादीशुदा हो सकते हैं, दोनों सिंगल हो सकते हैं, या फिर जैसे कि दोनों का ब्रेकअप पास्ट में रहा है, कोई भी रिश्ता हो सकता है। तो यहाँ पर मुझे यही लगता है जैसे कि ये पर्सन ना आपके साथ कंफर्टेबल फील करते हैं, वो और किसी के साथ नहीं। मतलब ये पर्सन का दिल अभी इनको कहने लगा है, इनका मन में कहीं ना कहीं यही फीलिंग्स है आपको लेकर कि अगर फ्यूचर होगा तो आपके साथ। तो चौदह नंबर आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए क्योंकि ये एनर्जी बहुत ही पॉजिटिव है। कहीं ना कहीं ये एनर्जी ऐसा कहने की कोशिश कर रही है कि ये पर्सन दिल से चाहते हैं आपको और कहीं ना कहीं ये पर्सन रियूनियन चाहे चाहते हैं हंड्रेड परसेंट। तो जो भी आपने वेट किया है, जो भी आपने इंतज़ार किया है इस पर्सन का, वो कहीं ना कहीं रंग ला रहा है। क्योंकि यहाँ पर मुझे स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स दिखाई देती है इस पर्सन की कि वो चाहते तो हैं आपके साथ रिश्ता आगे बढ़ाना, लेकिन कुछ परेशानियाँ थी, कुछ प्रॉब्लम्स थी इस पर्सन की ज़िंदगी में, जिसे हटाकर, जिसे भुलाकर ये पर्सन आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। क्योंकि एम्प्रेस का कार्ड बहुत ही पॉजिटिव है, मेजर अरकाना से कार्ड आया हुआ है, साथ ही साथ टेम्परेंस भी एक मेजर अरकाना से है, जिनकी एनर्जी बहुत ही पावरफुल होती है और मुश्किल से मेजर अरकाना से कार्ड आते हैं। तो ये कार्ड से ही कहने की कोशिश करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में एक अच्छा वक्त ज़रूर आएगा। नेक्स्ट कार्ड जो है two of swords. Two of swords एक नेगेटिव कार्ड है, या फिर आप कह सकते हैं कि ये पर्सन की एनर्जी ऐसी थी ना कि ये फैसला नहीं कर पा रहे थे। इनकी ज़िंदगी में और कोई था या फिर ये मैरिड थे और फिर आपके साथ रिश्ते में आए, तो ये चुन नहीं पा रहे थे कि इनको क्या करना चाहिए। मतलब मैरिड लाइफ को तोड़कर आपके साथ नई शुरुआत करनी है या फिर आपको ऐसे ही आपके साथ रिश्ता रखना है कि ऐसा इनको फील होता था कि ये आपको कहीं ना कहीं चीट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं धोखा दे रहे हैं, खुद ही वो उनको परेशान कर रहा था। तो फिर ये जैसे कि फैसला ही नहीं कर पा रहे थे। इनके आंखों के ऊपर पट्टी आप देख सकते हैं, जो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं ना कि इनके सामने सच्चाई थी, आपकी ज़िंदगी जैसे एक खुली किताब की तरह इनके सामने थी, लेकिन ये पढ़ना नहीं चाहते थे, आपकी फीलिंग्स को नहीं समझना चाहते थे, कहीं ना कहीं ये डिस्ट्रैक्टेड थे। आ, कुछ ना कुछ चीज़ ऐसी थी इनकी पर्सन की ज़िंदगी में जो इनको आपसे पीछे लेकर जा रही थी, आपसे दूर कर रही थी। लेकिन अभी ऐसा होगा ना कि ये पर्सन के विचार या पर्सन की भावनाएं आपको लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस मुझे दिखाई देता है, क्योंकि टेम्परेंस और एम्प्रेस का कार्ड है जो ये कहने की कोशिश करता है कि ये पर्सन अभी आपके साथ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं। शायद ये पर्सन ने सच्चाई जान ली है कि वो किसके साथ उनका फ्यूचर अच्छा हो सकता है, क्योंकि सिर्फ पैसे जीने के लिए काफ़ी नहीं होते हैं या फिर बंगला गाड़ी जीने के लिए काफ़ी नहीं होता है। प्यार मोहब्बत अपनी ज़िंदगी में अगर नहीं है, अकेलापन बहुत ज़्यादा है, तो इंसान के पास धन दौलत होने के बाद भी ना वो खुश नहीं रह सकता। तो ऐसी कुछ सिचुएशन इस पर्सन की मुझे दिखाई दे दिखाई देती है जहाँ पर ये पर्सन ने बहुत कुछ पा लिया होगा लेकिन खुशी नहीं है, प्यार की कमी मुझे दिखाई देती है। साथ ही साथ इस पर्सन को कहीं ना कहीं धोखा ज़रूर मिला है, जिसकी वजह से ना इस पर्सन की ज़िंदगी में बैलेंस नहीं है, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है। तो और भी चेकआउट करेंगे कुछ कार्ड्स लेकर यहाँ पर।
एक ही साथ कार्ड्स लेंगे और देखेंगे। यहाँ पर आए हैं नाइन ऑफ कप्स। अकेलापन मुझे दिखाई देता है फिर से, और कहीं ना कहीं ए पर्सन कुछ ना कुछ अपनी खुशियाँ आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, ऐसा मुझे कार्ड कहने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया था, यहाँ पर आया है टेन ऑफ कप्स, यानी कि रीयूनियन होकर ही रहेगा। ऐसा लगता है अक्टूबर महीना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। साथ ही साथ दस नंबर का लगातार टेन नंबर का कार्ड आया है व्हील ऑफ फॉर्चून, यानी कि सभी सपने आपके सच होने वाले हैं। जो आपको लग रहे थे अभी तक कि सच नहीं होंगे, वो कहीं ना कहीं सच होते हुए मुझे नजर आते हैं। तो एक हैप्पी फैमिली का पिक्चर यहाँ पर मुझे दिखाई देता है, जहाँ पर नाइन ऑफ कप्स के बाद टेन ऑफ कप्स आया और फिर व्हील ऑफ फॉर्चून। इसका मतलब यही होता है कि इस पर्सन को आ, इस पर्सन की खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है। कहीं ना कहीं अगर आप नहीं हैं इस पर्सन की ज़िंदगी में, तो ये पर्सन को बहुत ही अधूरापन दिखाई देता है, लगता है, और कहीं हमेशा हमेशा के लिए ये पर्सन अकेले ना रह जाए, इसलिए ये पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं। एक हैप्पी फैमिली यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो रीयूनियन होकर ही रहेगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ये पर्सन आपके बिना खुश तो नहीं रह सकते, और अगर आप इनकी खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है और आपकी खुशी उनके साथ, तो कहीं ना कहीं इस, इस रिश्ते को कोई तोड़ नहीं सकता, ऐसा मुझे स्ट्रांगली फील होता है। तो आज नहीं तो कल ये पर्सन लौट कर तो जरूर आएंगे, क्योंकि वो कंप्लीशन चाहते हैं, इनकी स्ट्रांग फीलिंग्स हैं। अभी इनके पास सब कुछ हो सकता है, सब कुछ पा लिया। अगर करियर के पीछे भाग गए थे ये पर्सन, तो करियर में बहुत कुछ अच्छा किया है, लेकिन प्यार नहीं है इस पर्सन की ज़िंदगी में, जिसकी वजह से आपकी तरफ लौट कर आते हुए मुझे नजर आते हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड जो बहुत ही पॉजिटिव है। यहाँ पर चार राशियां आती हैं, जिसमें है एक्वेरियस, स्कॉर्पियो, एरीज और लियो राशि। और ये कहने की कोशिश करते हैं कि आपकी किस्मत चेंज होगी, किस्मत बदलेगी, बहुत बड़ा बदलाव आपकी ज़िंदगी में आएगा। जिस वक्त का या जिस खुशियों का आपने इंतज़ार किया था, वो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में आती हुई मुझे नजर आ रही है। और साथ ही साथ ये पर्सन भी लौट कर आपकी ज़िंदगी में आते हैं। इस पर्सन के साथ ही आपकी खुशियां जुड़ी हुई हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली फील होता है। तो दस नंबर, दस नंबर आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। नौ नंबर, नौ नंबर भी दो बार आए हुए हैं यहाँ पर कार्ड्स। तो इनकी एनर्जी कुछ ना कुछ आपको कहने की कोशिश करती है। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो राशि आई है, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, जो कि इमोशंस को दर्शाती है। मतलब ये पर्सन के दिल में प्यार मोहब्बत ज़रूर है। ये पर्सन आपसे कहे ना कहे, लेकिन ज़रूर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि ये पर्सन दिल से चाहते हैं कि आपके साथ फिर से रिश्ता जुड़े। और भी कुछ कार्ड्स लिए थे मैंने, जो कि तीन कार्ड्स यहाँ पर है। सबसे पहले जो कार्ड आए हैं नाइट ऑफ पेंटिकल्स, बारह नंबर का कार्ड है, जो ये कहने की कोशिश करता है ये पर्सन ज़रूर पैसे के पीछे भागे होंगे या पैसे कमाना था, करियर के ऊपर फोकस थे, जिसके वजह से आपसी दूरियां बनाकर रखी थी।
या फिर ये पर्सन इंडिपेंडेंट होना चाहते थे, अपने पैरों के ऊपर खड़ा रहना चाहते थे, उसके बाद ये रिश्ता कायम करना चाहते थे, ऐसी भी यहाँ पर एनर्जी मुझे दिखाई देती है। तो यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन है, स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि ये पर्सन आपकी तरफ ही आना चाहते हैं। जैसे कि नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है, वैसे ही नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, जहाँ पर ये पर्सन ट्रैवल करके आपकी तरफ आना चाहते हैं और ढेर सारी खुशियां आपको देना चाहते हैं। अभी तक ये पर्सन ने कमिटमेंट नहीं दिया था तो अभी ज़रूर कमिटमेंट देने वाले हैं, ऐसा मुझे ये कार्ड कहने की कोशिश करता है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स को आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि या फिर कन्या राशि के पर्सन हो सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हायरोफेंट है। हायरोफेंट ऐसा कार्ड है कि अपनी दिल की आ, ये सुनेंगे पर्सन, इनको जो सही लगता है वैसा ही फैसला लेंगे, किसी के बातों में नहीं आएंगे और इनके पास नॉलेज है, इनके पास विजडम है, तो खुद का दिमाग इस्तेमाल करके एक अपनी जिंदगी के बारे में फैसला ले सकते हैं। तो किसी भी किसी के दबाव में आकर ये पर्सन अगर आपको इग्नोर कर रहे थे तो अभी नहीं करेंगे, क्योंकि इनको लगने लगा है ना कि इनकी जिंदगी है तो फैसला भी इनको ही लेना चाहिए। इस टाइप की सिचुएशन यहाँ पर मुझे नजर आती है, जहाँ पर ये पर्सन ना दिल से चाहते हैं आपके साथ रिश्ता जोड़ना और अभी वो पीछे नहीं हटेंगे। पांच नंबर का कार्ड है जो कि मर्क्यूरी को रिप्रेजेंट करता है, बुध को रिप्रेजेंट करता है और ये पर्सन की स्वभाव में थोड़ा सा बचपना हो सकता है। साथ ही साथ ये पर्सन दिखने में बहुत ही खूबसूरत हो सकते हैं, बहुत ही हैंडसम हो सकते हैं और कभी कभार इनका दिमाग नहीं काम करता है, कुछ भी गलत फैसले लेते हैं या फिर कोई भी इनको जो भी बोलता है ना तो वो सुन लेते हैं, इस टाइप के पर्सन हो सकते हैं। लेकिन अभी ये पर्सन दिल की सुनेंगे, क्योंकि यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स कहीं ना कहीं मुझे दिखाई देता है जो इनको सही रास्ता दिखाने की कोशिश करेगा। अगर पर्सन को जिंदगी में सही रास्ता दिखाई देता है ना तो वो इंसान हमेशा सक्सेसफुल रहता है, उसकी जिंदगी में कभी तकलीफें नहीं आते हैं। तो ऐसे आपको अंतर्मन में थोड़ा सा मेडिटेशन करके हमेशा आपको देखना चाहिए कि यूनिवर्स आपके साथ कौन सा मैसेज आपको देना चाहता है या फिर क्या कहना चाहता है। कभी-कभी हम नज़रअंदाज करते हैं और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हमारे सामने होकर भी हम नहीं एक्सेप्ट कर पाते। तो ऐसे में इस पर्सन को अभी सही रास्ता दिखाई देने वाला है, जिसकी वजह से ये आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपके फेवर में डिसीजन लेना चाहते हैं, ऐसा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर फील होता है। इनकी फैमिली भी ट्रेडिशनल टाइप की हो सकती है, जहाँ पर कास्ट को मानती है, रिलीजन को मानती है, एज डिफरेंस या फिर आप डिवोर्सी हैं तो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ऐसे कुछ सिचुएशन भी हो सकती है। लेकिन ये पर्सन ना आ, कहीं ना कहीं इनकी फीलिंग्स मुझे बहुत स्ट्रांग दिखाई देती हैं आपके लिए, और जब दोनों की फीलिंग स्ट्रांग हो जाएगी तो तीसरा इंसान उसमें एंटर नहीं करेगा। कहीं ना कहीं अगर इनकी फैमिली नहीं मान रही आज तो कल तो मानेगी ही मानेगी, कुछ दिन लग सकते हैं, कुछ हफ्ते या कुछ महीने लग सकते हैं, लेकिन आपको एक्सेप्ट तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि इस पर्सन की खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है।
नेक्स्ट है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, जो कि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ये कहने की कह, आ, ये कहना चाहता है कार्ड सिक्स नंबर का, छह नंबर वीनस को रिप्रेजेंट करता है। तो ये कार्ड ये कहना चाहता है कि आपका रिश्ता बहुत ही अच्छा रहेगा। जैसे कि इस अभी तक इस पर्सन को आपने जितना प्यार दिया है या फिर जितना अफेक्शन, केयर, जितनी फिक्र की है इस पर्सन की, जितनी मोहब्बत की है, उतने आपको उस पर्सन ने नहीं किया होगा या फिर उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया होगा, या फिर जो जगह आपने अपनी ज़िंदगी में इस पर्सन को दी थी वो जगह इन्होंने आपको हमेशा जैसे कि ठुकराया होगा या जैसे कि एक्सेप्ट नहीं किया दिल से, ऐसा मुझे लगता है। रिश्ता तो था आप दोनों का, लेकिन जैसा आपने इनको सब कुछ अपना मान लिया था वैसा नहीं माना था इस पर्सन ने। लेकिन अभी वो आपको अपना सब कुछ मानना चाहते हैं या फिर वो जगह दिल में देना चाहते हैं जो आप सच में चाहते हैं। आपको कमी महसूस होती थी इस पर्सन के साथ या इस रिश्ते में कि आपको वो नहीं मिल रहा है, वो जगह नहीं मिल रही इस पर्सन की लाइफ में एज अ लाइफ पार्टनर। जो सपना आपका था वो कहीं ना कहीं पूरा होता हुआ मुझे नजर आता है। मतलब जो एफर्ट्स आपने डाले थे या जो मेहनत की थी इस रिश्ते को बचाने के लिए या फिर इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए, वो कामयाबी आपको मिलती हुई मुझे नजर आती है। दो और कार्ड्स लेंगे। यहाँ पर जो कार्ड आए हैं ten of wands, Aries Leo Sagittarius और knight of wands, Aries Leo Sagittarius, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि। स्ट्रांगली पॉजिटिव कार्ड्स हैं यहाँ पर। टेन ऑफ वॉन्ड्स यानी कि बहुत बड़ा बर्डन जो इस पर्सन के ऊपर था या बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो भी इस पर्सन के ऊपर था, जो परेशान कर रहा था, वो हटेगा, खत्म हो जाएगा और ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आते हैं। मतलब जो भी बुरा वक्त है आप दोनों के बीच, जो भी था, इस पर्सन के ऊपर कुछ ना कुछ प्रेशर होगा जरूर फैमिली का, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है, जिसकी वजह से ये परेशान थे, तो वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगा और पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे स्ट्रांगली फील होता है। तो आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए बारह नंबर के कार्ड को, क्योंकि ये कहना चाहता है कि पर्सन की ज़िंदगी में, पर्सन की अभी ऐसा कॉन्फिडेंस है ना कि वो अपने लिए लड़ना चाहते हैं, अपने लिए फैसला करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी के बारे में खुद सोचना चाहते हैं। ये अभी किसी को अलाउ नहीं करेंगे अपनी ज़िंदगी का फैसला लेने में, खुद फैसला ले सकते हैं। अगर इनको लगता है कि इनकी फैमिली नहीं एक्सेप्ट करती तो भी ये फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपसे रिश्ता जोड़ सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है स्ट्रांगली, क्योंकि ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है और इनके जो फायर या पैशन है उसे दर्शाता है। आपकी तरफ बहुत ज़्यादा ये फील करते हैं, रोमांटिक फील करते हैं, लव वाली फीलिंग्स इनके दिल में आपके लिए ज़रूर है। तो क्लेम कीजिए इस रीडिंग को। यहाँ पर सभी बारह राशियाँ आई हुई हैं और बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी आई हुई है, जहाँ पर ये कहने की कोशिश करता है कि आपकी ज़िंदगी में ज़रूर एक अच्छा वक्त आने वाला है और आपका इंतज़ार भी ख़त्म हो जाएगा। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.